हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो आज हम बनाएंगे गेहूं के आटे की बहुत ही टेस्टी एकदम खस्ता क्रिस्पी pyaz ki kachori और इसके साथ में हम aloo ki sabji बनाएंगे, वो भी बिना प्याज लहसुन के, जो कि बहुत ही टेस्टी लगती हैं। इन दोनों की जो कॉम्बिनेशन है कमाल की है फ्रेंड्स। एक बार आप इसे बना लेंगे ना तो मैं गारंटी से कहती हूँ आप इसे बार बार बनाना पसंद करेंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए एक बाउल में लेंगे एक कप गेहूँ का आटा और साथ ही में इसमें हम लेंगे एक कप मैदा। तो आप चाहे तो पूरी तरह से इसे गेहूं के आटे से भी बना सकते हैं या फिर आप सिर्फ मैदे से भी बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर दोनों को मिक्स करके ले रही हूँ। आप चाहे तो इसे ऐसे भी ले सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच अजवाइन, तो इसे हमें इस तरह से क्रश करके डालना है। अब इसमें हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और इसमें हम मोयन के लिए डालेंगे वन फोर्थ कप तेल। तो ये तीन से चार चम्मच तेल है, आप तेल की जगह घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे। तो इसे हमें इस तरह से रब करते हुए मिक्स करना है ताकि जो तेल है ना आटे के ऊपर अच्छे से कोट हो सके। तो लीजिए सारे चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब आटा को ना इस तरह से मुट्ठी में बांध के देखेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं कितना बढ़िया से बन जा रहा है। इसका मतलब ये बहुत ही बढ़िया से मिक्स हो गया है और इसमें बहुत ही बढ़िया से मोयन भी हो गया है। तो बस अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और इसका हम सेमी सॉफ्ट आटा गूंद के तैयार कर लेंगे। तो लीजिए आटा को हमने अच्छे से गूंद लिया है और इस तरह से इसे मैंने सेमी सॉफ्ट आटा गूंद के तैयार कर लिया है। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा तेल लगा लेंगे ताकि ये ऊपर से ड्राई ना हो और इसके ऊपर से पापड़ी ना जमे। और इसे हम रेस्ट के लिए रख देंगे जब तक हम इसके लिए स्टफिंग बना लेंगे और साथ में सब्जी भी बना लेंगे, क्योंकि आटा को रेस्ट करना बहुत ज़रूरी होता है। अब स्टफिंग बनाने के लिए पैन में दो छोटा चम्मच तेल गरम करेंगे। तो मैं यहाँ पर सरसों तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप जो भी cooking ऑयल खाते हैं ले सकते हैं। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच साबुत जीरा और एक चम्मच कुटा हुआ धनिया और साथ ही में इसमें हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच सौंफ। सारे चीज़ों को हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे दो पिंच के जितना हींग, इससे कचौड़ी में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आती है। और साथ ही में दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे और इन्हें भी हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। तो लीजिए सारे चीज़ों को हमने हल्का सा फ्राई कर लिया है। तो अब इसमें हम डाल देंगे तीन से चार बारीक कटी हुई प्याज। अब इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। तो यहाँ पर देखिए प्याज को हमें ज़्यादा देर तक पकाना नहीं है, बस इसे अच्छे से मिलाने के बाद इसी के साथ इसमें हम मसाले ऐड कर देंगे। तो इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच इसमें हम लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल देंगे और साथ ही में इसमें हम डालेंगे एक छोटा चम्मच आमचूर पाउडर। अगर आपको खटास कम पसंद है तो आप यहाँ पर आमचूर पाउडर आधा छोटा चम्मच भी डाल सकते हैं। टेस्ट को अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और सारे चीज़ों को तेज आंच पे एक से डेढ़ मिनट के लिए भून लेंगे। तो ध्यान रहे कि इसे हमें धीमी आंच पर नहीं भूनना है, नहीं तो प्याज अपना पानी छोड़ने लगेगा और ये सॉफ्ट हो जाएगा। तो इस बात को आपको खास ध्यान देना है, इसे आपको तेज आंच पर ही एक से डेढ़ मिनट के लिए भून लेना है।
तो लीजिए इसे हमने तेज़ आंच पे अच्छे से भून लिया है। अब इसमें हम डाल देंगे चार बॉयल किया हुआ आलू। तो आलू को इसमें इस तरह से मैश करके डाल देंगे और साथ ही में इसमें हम डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और सारे चीज़ों को अच्छे से मैश करते हुए एक मिनट के लिए और भून लेंगे। तो ध्यान रहे कि इसे हमें तेज आंच पे ही भूनना है और इसे हमें इस तरह से मैश करते जाना है। अगर इसमें कोई आलू का गुठलिया वगैरह रह गई होगी ना तो वो भी इसमें अच्छे से मैश हो जाएगी। तो लीजिए, सारे चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये हमारा बहुत ही टेस्टी और चटपटी सी कचौरी के लिए स्टफिंग तैयार हो गई है। तो गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे एक बाउल में निकाल लेंगे ताकि ये ठंडा हो सके। तो जब तक ये ठंडा हो रहा तब तक हम सब्जी बना लेते हैं। तो सब्जी बनाने के लिए गैस के ऊपर इस तरह से एक पैन या कढ़ाई रखेंगे। इसमें हम डालेंगे दो छोटा चम्मच तेल। तो जैसे कि आप लोगों को पता है, ज़्यादातर मैं सरसों तेल का ही इस्तेमाल करती हूँ क्योंकि ये हेल्दी भी होती हैं और इसमें सब्जी भी बहुत ही टेस्टी बनती हैं। अब तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच साबुत जीरा और एक तेज़पत्ता को इस तरह से तोड़ के डाल देंगे और इन्हें हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। और जब ये हल्का सा फ्राई हो जाएगा ना, तब इसमें हम डाल देंगे एक पिंच हींग और आधा छोटा चम्मच बारीक कटी अदरक। तो आधा इंच अदरक को हमने इस तरह से बारीक कट करके ले लिया है। अब इसे हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर अदरक को ज़्यादा जलाना नहीं है, बस इसे हमें हल्का सा ही फ्राई करना है। अब इसमें हम डाल देंगे एक टमाटर जिसे हमने बारीक कट कर लिया है। इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसी के साथ भी इसमें हम मसाले भी ऐड कर देंगे ताकि मसाले भी टमाटर के साथ अच्छे से भुन सके। तो इसमें हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई छोटे चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे और एक चौथाई छोटे चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच इसमें हम हल्दी पाउडर डाल देंगे और आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच इसमें हम गरम मसाला पाउडर डाल देंगे और स्वाद अनुसार इसमें हम नमक डाल देंगे और मसालों को अच्छे से भून लेंगे। तो मसाले अच्छे से भून सके इसके लिए इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि मसाले जले ना और ये अच्छे से भून सके और इसे हम दो तीन मिनट के लिए भून लेंगे। साथ ही इसमें हम दो हरी मिर्च डाल देंगे और इसे भी साथ में भून लेंगे। और यहाँ पर देखिए मसाले अच्छे से भून चुका है। आप यहाँ पर देख सकते हैं टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है और मसाले ने भी अपना तेल छोड़ दिया है। तो अब इसमें हम डाल देंगे पाँच बॉयल एंड मैश किया हुआ आलू। तो यहाँ पर हमने पाँच आलू को बॉयल करके इस तरह से रफली मैश कर लिया है। और साथ ही में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एक कप के जितना बॉयल किया हुआ सफ़ेद मटर। तो मेरे पास ये बॉयल किया हुआ पहले से मटर रखा हुआ था तो मैं इसमें डाल रही हूँ। आप इसके जगह बॉयल किया हुआ काला चना भी डाल सकते हैं या फिर आप चाहे तो इसके बगैर भी बना सकते हैं। अब ये सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आज की recipe आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर से कर दीजिएगा। और यहाँ पर देखिए सारे चीज़ों को हमने अच्छे से मिला लिया है। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो इसमें हम तीन कप पानी डालेंगे। ये सब्जी थोड़ा सा पतली ही होती है और क्योंकि ये आलू की सब्जी है तो ये पानी को थोड़ा सा ज़्यादा ऑब्जर्व करती हैं। तो इसमें हमने तीन कप पानी डाल दिया है, इसे अच्छे से मिला लेंगे और साथ ही में इसमें हम डाल देंगे आधा छोटा चम्मच आमचूर पाउडर और इसे भी एक बार अच्छे से मिला लेंगे। अब इसे हम ढक देंगे और इसे ढक के लो टू मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट तक पका लेंगे ताकि सारे चीज़ आपस में घुल मिल जाए और मसाले इसमें अच्छे से ऑब्जर्व हो जाए। और यहाँ पर देखिए इसे पकाते हुए तीन चार मिनट हो चुका है। यहाँ पर सब्जी बहुत बढ़िया से पक गई है, सारे चीज़ आपस में अच्छे से घुल मिल गए हैं। तो अब इसमें हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया और इसे भी एक बार अच्छे से मिला लेंगे।
और यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये सब्ज़ी देख के अभी से कितनी टेम्पटिंग लग रही है और यकीन मानिए खाने में तो बहुत ही टेस्टी है। और इसकी जो ग्रेवी की कंसिस्टेंसी है, थोड़ा सा इसे हमने पतला रखा है क्योंकि ये सब्ज़ी थोड़ा सा पतली ही होती है और जब ये थोड़ा सा ठंडी होगी ना तो थोड़ा सा और ये गाढ़ी हो जाएगी। तो अब गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और अभी इसे हम साइड रखेंगे। तो चलिए फटाफट से अब कचौरी बना लेते हैं। और यहाँ पर देखिए आटा भी काफ़ी अच्छे से रेस्ट कर चुका है, तो एक बार और इसे इस तरह से मसलते हुए चिकना कर लेंगे। अब जितने बड़े साइज़ का हमें कचौरी बनाना है उतना इसमें से इस तरह से लोई तोड़ लेंगे और इसका हम पेड़े बना लेंगे। तो यहाँ पर हमने एक पेड़े बना लिए हैं, इसी तरह से बाकी का भी पेड़े बना लेंगे। अब इस तरह से एक पेड़े लेंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा लगा के इसे हम बेल लेंगे। तो इसे हमें ज़्यादा बारह नहीं बेलना है, इस तरह से एक छोटा सा पूरी के साइज़ का बेल लेना है। अब यहाँ पर देखिए जो स्टफिंग है ये भी अच्छे से ठंडा हो गया है। तो अब इसमें से एक से डेढ़ चम्मच स्टफिंग लेंगे और इसका हम सेंटर में रखेंगे। उसके बाद इसे हम फोल्ड करेंगे। तो इसे फोल्ड करने के लिए इस तरह से इसके चारों तरफ से सिलवटें देते हुए इसके चारों तरफ का पोर्शन एक साथ लेके आएंगे और इसे हम इस तरह से फोल्ड कर लेंगे, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं। और इसमें का जो एक्स्ट्रा आटा है ना, इसे हम निकाल के उसी आटे में मिला लेंगे। अब इसे हम कचौरी का शेप देंगे, तो इसे हमें बेलने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इस तरह से इसे हम हाथ से प्रेस करते हुए इसे हम कचौरी का शेप दे देंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने एक बना लिया है और इसी तरह से बाकी का भी बना लेंगे। एक मैं और आपको दूसरा तरीका बता देती हूँ। इस तरह से एक पेड़े लीजिए और इसे आप इस तरह से कटोरी का शेप दे दीजिए। अब इसके आप सेंटर में स्टफिंग डालिए और इसे आप इस तरह से फोल्ड कर लीजिए, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। तो ये दूसरा तरीका है, तो जो तरीका आपको अच्छा लगे उस तरीके से आप इसे बना सकते हैं। तो बहुत ही आसान है इसे बनाना। तो इसी तरह से बाकी का भी कचौरी बना के तैयार कर लेंगे। अब कचौरी को फ्राई करने के लिए तेल को हमने यहाँ पर गर्म कर लिया है। ध्यान देना है तेल यहाँ पर ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। अब इसमें हम कचौरी डाल देंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने इसमें कचौरी डाला है इसमें हल्का हल्का बबल्स आ रहे हैं। इसका मतलब आप देख सकते हैं तेल यहाँ पर ज़्यादा गर्म नहीं है। अब कढ़ाई में जितना स्पेस है उतना इसमें हम कचौरी डाल देंगे और कचौरी डालने के बाद इसमें चम्मच बिल्कुल ही नहीं लगाना है। जब कचौरी तैर के अपने आप ऊपर आ जाएगा ना, तब इसका हम दूसरा साइड चेंज करेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कचौरी तैर के अपने आप ऊपर आ गया है। तो अब इसका हम साइड चेंज कर देंगे और इसका इसी तरह से साइड चेंज करते हुए इसे हम अच्छे क्रिस्प होने तक फ्राई कर लेंगे। बस ध्यान देना है गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम रखना है और इसे आपको लो टू मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करना है। तो एक बार की कचौरी को फ्राई करने में 10 से 12 मिनट लग जाती हैं, तभी ये कचौरी एकदम खस्ता क्रिस्पी और करारी बनती हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कचौरी का कलर चेंज हो गया है और ये बहुत ही बढ़िया से फ्राई भी हो गई है। तो अब इन्हें हम निकाल लेंगे फ्रेंड्स। फ्रेंड्स आपको फिर से याद दिला दूं, अगर आज की recipe आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर से कर दीजिएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको देख के ही पता चल गया होगा ये कचौरी कितनी खस्ता क्रिस्पी और करारी बनी है। तो इसी तरह से बाकी का भी कचौरी फ्राई करके तैयार कर लेंगे।
तो लीजिए तैयार है बहुत ही टेस्टी एकदम खास्ता क्रिस्पी करारी pyaz ki kachori. बहुत ही टेस्टी बनी है फ्रेंड्स। तो चलिए इसे सब्जी के साथ सर्व कर लेते हैं। तो इस खस्ता pyaz ki kachori को और ये आलू की सब्जी को एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाइएगा, ये आपको बहुत पसंद आएगी और इसे बनाना भी बहुत आसान है। और ये इतनी टेस्टी बनी है कि जब आप एक बार ये आलू की सब्जी और ये खस्ता pyaz ki kachori को बना लेंगे ना, तो मेरी गारंटी है आप इसे बार बार बनाना पसंद करेंगे। बहुत ही टेस्टी बनी है फ्रेंड्स। मैं आपको पास से भी दिखाती हूँ, ये देखें, आपको देख के ही पता चल गया होगा ये कितनी खस्ता और क्रिस्प बनी है। मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ, ये देखें बहुत ही टेस्टी बनी है फ्रेंड्स। तो इस खस्ता pyaz ki kachori और ये आलू की सब्जी को एक बार मेरे तरीके से ज़रूर बनाइएगा, ये आपको बहुत पसंद आएगी। तो उम्मीद है कि आज की recipe आपको पसंद आई होगी। recipe पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, अपना फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर करें। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक और नई recipe के साथ। Thanks for watching.